हे नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है सुफियान और आप देख रहे हैं सुफियान टेकनोलजी तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको MI10 Lite के Official Specs, Official Launch Date और Official Price बताने वाला हूँ तो दोस्तो इस वीडियो को सुरू करने से पहले मैंने MI10 Pro के उपर अल्रेडी एक वीडियो बना चुका हूँ उपर काट्स में सो रहा होगा और दोस्तो कल मैं MI10 के उपर एक वीडियो बनाऊँगा तो इसको भी जरूर देखिएगा तो फिर हम लोग जल्दी से वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं डिस्प्ले के बारे में तो दोस्तों यहां पर आपको 6.57 इंचेस का स्क्रीन देखने को मिलेगा अगर स्क्रीन टाइप की बात कर ले तो IPS LCD देखने को मिलेगा जिहाँ दोस्तों यहाँ पर आपको AMOLED या फिर OLED देखने को नहीं मिले रहाए आपको IPS LCD देखने को मिल रहा है और screen to body ratio की बाद कलने तो 84.8% आपको screen देखने को मिलेगा और resolution की बाद कलने तो 1080x2400 pixels देखने को मिल रहे है और दोस्तों expect ratio की बात कलें तो 90 ratio 9 ratio दिखने को आपको मिल रहा है और pixel density की बात कलें तो 395 PPI दिखने को मिल रहा है आपको तो दोस्तों अब तक आप समझ चुकियोंगे कि दोस्तों स्क्रीन होगा वो बिल्कुल medium होगा इतना खास नहीं है PPI भी कम है और दोस्तो screen resolution भी कम है price के सब से तो दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं screen protection के बारे में तो यहाँ पर आपको Corning का Gorilla Glass 5 देखने को मिल रहा है और 120 Hz का आपको screen देखने को मिलेगा यह दोस्तो बहुत अच्छी चीज़ लगी मेरे को तो दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं chipset के बारे में तो Qualcomm Snapdragon 765 देखने को मिलेगा जो दोस्तो 7 nanometer की technology पे based है और दोस्तो यह 5G modem के साथ आता है तो दोस्तो यह 5G processor है चलिए दोस्तो मैं और अच्छी साब को processor के बारे में बता देता हूँ तो दोस्तो यह octa core processor है 1.24 GHz Cryo 475 Prime and 1.2.2 GHz Cryo 475 Gold and 6 1.8 GHz Cryo 475 Silver तो दोस्तो आप देख सकते हैं कि जो clock speed है बहुत ही अच्छी है पहले और last की processor की लेकिन दोस्तो जो beach वाला core है उसका clock speed थोड़ा कम है तो दोस्तो यह जो processor है आपको performance बहुत अच्छी देने वाली है flexi processor तो दोस्तो यह नहीं है क्योंकि दोस्तो इसको mid range flexi processor कह सकते हैं आप और चली यह बात कर लेते हैं GPU की बारे में तो Qualcomm Adreno 620 देखने हों को मिल रहा है तो दोस्तो यह smartphone आपको बहुत अच्छी performance प्रवाइड कर देगा आप बहुत अच्छी तरीकी से इसमें gaming कर लेंगे बीना किसी lag, बीना किसी stutter, बीना किसी glitch के आप बहुत अच्छी तरीकी से high settings पे game खेल पाएंगे और दोस्तो 120 Hz का स्क्रीन है तो आपको बहुत अच्छा smooth performance देखने को मिलेगा तो performance वाइज दोस्तो कोई इसमें doubt नहीं है आपको बहुत अच्छा performance देखने को मिलने वाला है तो दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं RAM variants के बारे में तो 6128 और 8256 देखने को मिलेगा जी आँ दोस्तो यहां पर आपको दो ही variant देखने को मिलेगा तीसरा variant आपको देखने को नहीं मिलेगा और यहां पर आपको hybrid sim slot देखने को मिलेगा आप 2 nano sim लगा सकते हैं ने तो 1 nano या फिर 1 micro hd card लगा सकते हैं और micro hd card आप 256 GB तक का लगा सकते हैं और इससे ज़्यादा का नहीं लगा सकते हैं तो दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं cameras के बारे में तो यहां पर आपको caught camera setup देखने को मिलेगा जो side corner में आपको punch hole देखने को मिलेगा और 16 MP का आपको front camera देखने को मिलेगा तो दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं यहां पर आपको और क्या-क्या मिल सकता है तो दोस्तो यहां पर आपको 3.5 mm jack तो देखने को मिलेगा और USB Type-C का support होगा और Bluetooth version 5.0 देखने को मिलेगा और चलिए बात कर लेते हैं दोस्तो हम लोग battery section के बारे में तो यहां पर आपको 4,160 mAh का battery देखने को मिलेगा जी यहां दोस्तो यह battery थोड़ा सा कम मिलेगा लेकिन दोस्तो यह fast charging को support करता है यह 20 watt के charger को support करता है और 100% battery 68 minute में यह charge कर देगा तो दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं sensors के बारे में तो fingerprint sensor आपको in-display वाला मिलेगा तो दोस्तो बहुत अच्छा लगा मेरे को कि in-display fingerprint scanner दिया जा रहा है मैं सोचा कि दोस्तो side mounted देदेगा तो बहुत दोस्तो बिकार होगा और accelerometer gyro proximity compass यह सब तो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा और दोस्तो इसके तीन color variants होंगे blue, black, white तो दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं इसके price और availability के पारे में तो दोस्तो price की होने वाली है 29,100 रूपीज तो दोस्तो यह 29,000 का smartphone आएगा और वही बात कर लें यह इंडिया में कब launch होगा तो दोस्तो अभी कोई पता नहीं चला official date लेकिन दोस्तो सभी लोग यही बोल रहे हैं कि April के मन्त में यह launch होने वाला है लेकिन दोस्तो यह तीनो smartphone April के मन्त में launch होने वाले है MI10, MI10 Lite, MI10 Pro तो दोस्तो मैं MI10 Lite के उपर तो वीडियो बना दिया और MI10 Pro के उपर अल्रेडी बना चुका हूँ लेकिन MI10 के उपर मैं दोस्तो कल बनाने वाला हूँ तो दोस्तो उसको भी जरूर देखीगा तो दोस्तो मैं आपको पता दे रहा हूँ कि आपको यह smartphone purchase करना चाहिए कि नहीं चाहिए तो दोस्तो अभी तो price नहीं पता तो मैं कुछ भी नहीं कहा सकता हूँ लेकिन दोस्तो अगर इसके specs को देख के मेरे को लग रा कि अगर इसका price 29,000 होगा तो दोस्तो आप इसको मत लीजीगा इसका price लगबग 26,000 से 25 होना चाहिए तो दोस्तो यह बहुत suit करेगा क्योंकि दोस्तो MI10 Lite से अच्छा आप Realme X50 ले लीजिए Redmi K30 Pro ले लीजिए Poco X2 ले लीजिए यह सब smartphone दोस्तो ले लीजिए तो सही है लेकिन दोस्तो आपको 5G smartphone का भूख है तो दोस्तो यह smartphone purchase कर लीजिए क्योंकि दोस्तो यह one of the cheapest smartphone होने वाला है जो 5G के साथ आएगा otherwise दोस्तो इसमें और कोई extra features आपको देखने को नहीं मिल रहा है तो दोस्तो अगर आपको अपने opinions share करने है तो दोस्तो नीचे comment करके आप मेरे को बता सकते है अगर आपको दोस्तो वीडियो पसंद आया तो उसको like कर देना और अगर चैनल पे नहीं आए हो तो चैनल को subscribe भी कर दो और मैं मिलता हूं सब उसे अगले और एक नहीं वीडियो में हमेज अपना ख्याल रखो खुस रहो चलो बाए Just do it If you're tired of starting over Stop giving up